सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए। मैंने अब इंस्टाग्राम पर भी अपना अकाउंट बना लिया है, loveneesh sir ki class underscore double two. आप यहाँ पर भी इसको फॉलो करके हमारे लेटेस्ट और अपडेटेड वीडियोस देख सकते हैं।
Hello and welcome to loveneesh sir ki class. This is Directorate of Education GNCT of Delhi's worksheet, worksheet number 2, and it is only for class 7 students and it has taken from science subject, and we will discuss about measurement of time in this worksheet. तो आज हम जिसके बारे में डिस्कस करेंगे वो है टाइम, और टाइम की तो बात करेंगे ही करेंगे क्योंकि टाइम सबके लिए, एवरीबडी, एवरीबडीज लाइफ में जो टाइम है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और उस टाइम का मेजरमेंट कैसे करते हैं, कितनी, अ, वेज में करते हैं, कितने तरीकों से हम लोग टाइम का मेजरमेंट करते हैं, आज हम इसके बारे में सीखेंगे। So let's start with me. Ravi was very eager to go his school after a long time. He was frequently looking at the wall clock. और ऐसा ही आपके साथ भी होगा क्योंकि एक दिन ज़रूर ऐसा आएगा जब आप भी स्कूल जाने के लिए बहुत टाइम के बाद बहुत ज़्यादा मतलब, अ, तैयार होके वेट कर रहे होंगे। And, uh, he was frequently looking at the wall clock, और आप भी शायद ऐसा ही करेंगे, बार-बार टाइम को देख रहे होंगे क्योंकि हम सबकी जो हैबिट है वो अब चेंज हो चुकी है, क्योंकि हम घर में रहते हैं, देर से सोना, देर से उठना, हालांकि ये चीज़ गलत है, लेकिन फिर भी हमारा जो एक शेड्यूल है वो बिगड़ चुका है। लेकिन जब आफ्टर अ लॉन्ग टाइम हम भी स्कूल जाएंगे तो हमें भी जाने में थोड़ी बहुत परेशानी ज़रूर होगी। और इसी के बेस पर ये क्वेश्चंस भी हैं कि, अ, what was Ravi observing in the wall clock, क्या वो ऑब्जर्व कर रहा था वॉल क्लॉक में? Time. And the second question is what other things could be used by Ravi to know the same, and we will do this, these questions with the another question. The next thing is many natural events repeat themselves after a definite interval of time. For example, a day, a month and a year all are the fixed intervals of time. तो आप देखिए कि हमारे आसपास बहुत सारी ऐसी नेचुरल इवेंट्स होती हैं जो कि एक डेफिनेट इंटरवल ऑफ टाइम के बाद वो रिपीट हो रही हैं, जैसे अ डे, हर जो भी डे होता है वो नेक्स्ट डे फिर वैसा ही दिन आ जाता है। A month and a year. अभी जैसे सितंबर चल रहा है तो जब ये पूरा सर्कल पूरा होगा तो फिर दोबारा नेक्स्ट ईयर सितंबर आ जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि बहुत सारे इवेंट्स जो हैं वो रिपीट होते रहते हैं after a definite interval of time. फिर उसके बाद जो हमें क्वेश्चंस दे रखे हैं वो है write suitable word for the given duration. अब आपको बताना है कि इसके लिए कौन सा वर्ड सूटेबल हो सकता है। जैसे first is the time between one sunrise and the next. जब वन सनराइज होता है और फिर नेक्स्ट वाला सनराइज होता है तो उसके बीच में जो टाइम होता है उसको हम क्या कहते हैं? A day. Very good. Second is the time duration from one new moon to the next. तो one new moon to the next का मतलब है कि वन न्यू मून का मतलब क्या है कि जब वो अमावस्या होती है, जैसे न्यू मून बनना शुरू हुआ और नेक्स्ट कब होगी तो उसके बीच में जो इंटरवल होगा, टाइम इंटरवल है, वो क्या कहलाएगा? A month. और फिर third one is the time taken by the earth to complete one revolution of the sun, यानी सन के चारों तरफ एक रिवोल्यूशन होने में जो अर्थ को टाइम लगता है वो कितना होता है? A year. यस। तो अब हम बात करते हैं, ये जो यहाँ पर एक पिक्चर गिवन है, यहाँ पे थ्री क्लॉक्स दिखा रखी हैं। एक है वॉल क्लॉक और फिर एक है टेबल क्लॉक और एक है डिजिटल क्लॉक। अगर आप इनको ध्यान से देखेंगे तो ये देखिए, ये शायद ओल्डर टाइम की है, पुराने पुराने ज़माने की वॉच है वॉल क्लॉक। हालाँकि अभी भी ऐसी मॉडर्नाइज वॉल क्लॉक आती है, लेकिन ज़्यादातर सभी के घरों में ऐसी वॉल क्लॉक होती नहीं है। तो इसमें जो ये एक चीज़ है इसको हम कहते हैं पेंडुलम। क्या कहते हैं? पेंडुलम। तो इससे भी हम जो है मेजरमेंट ऑफ टाइम कर सकते हैं। और आप देख रहे हैं कि ये जो टेबल क्लॉक है इसमें भी एक जो है एक सुई है जो कि हर समय चलती रहती है और एक सेकंड से दूसरे सेकंड, दूसरे सेकंड से तीसरे सेकंड, यानी एक सेकंड से दूसरे सेकंड आने में वो जितना टाइम लेती है उतना ही टाइम वो दो सेकंड से तीन सेकंड में आने में लेती है। और यही जो प्रिंसिपल है वो हमारे डिजिटल क्लॉक में भी काम करता है। तो फिर यहाँ पे लिखा भी है कि क्लॉक्स और watches are the most common time measuring devices. तो इसका मतलब आपको समझ में आया कि इसका मतलब यही है कि जो क्लॉक्स और वॉचेस हैं वो most common time measuring device होती हैं और ज़्यादातर हम लोग इसे ही यूज़ करते हैं। Clocks make use of some periodic motion. One of the most well known periodic motions is that a simple pendulum. ये जो पेंडुलम है वो पीरियोडिक मोशंस का को जानने के लिए बहुत ही बढ़िया एक एग्जाम्पल है। आप अगर इसको ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर इसकी जो दिखा रखा है उसको फिगर से हम हमें दिखा रखा है कि उसकी स्पीड, उसका मोशन होता कैसे है। जैसे फर्स्ट पिक्चर में आपको दिखा रखा है कि वो ज़ीरो वाले स्टेज पर है, जैसे कि ये, और फिर जब वो ज़ीरो से ए की तरफ जाता है, फिर वो फिर वो क्या करता है, बी की तरफ जाता है और फिर वापस से वो ए की तरफ आता है। तो इसको हम एक जो है पूरा एक इसका oscillation बोलते हैं और ये बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल है टाइम को मेजर करने के लिए। और यही जो प्रिंसिपल है यही सभी वॉचेस में भी काम करता है। तो a motion that repeats after certain time interval is called periodic motion. तो आपको अब समझ में आया कि मोशन जो है, एक मोशन जो कि एक सर्टेन टाइम इंटरवल के बाद अपने आप को रिपीट करता है, उसको हम पीरियोडिक मोशन कहते हैं। For example motion of earth around of around of sun, yes. और एक एग्जांपल है मोशन ऑफ स्विंग। ये बहुत बढ़िया एग्जांपल है कि motion of earth around sun. आप देखिएगा कि ऐसा तो नहीं ना कि एक पॉइंट से जो अर्थ स्टार्ट करती है और सन के चारों तरफ रिवॉल्यूशन करती है, उसके बाद वो रुक जाती है, ऐसा नहीं, फिर दोबारा से वो उसको करती है। तो इसी तरह से जो स्विंग वाला मोशन होता है, स्विंग का मोशन देखिए बिल्कुल वो पेंडुलम की तरह ही होता है कि एक बार वो ए पॉइंट की तरफ जाता है, फिर बी पॉइंट की तरफ आता है और वापस अपने जो न्यूट्रल पोजीशन है उस पर वो आता है। तो इसके बाद है कि the to and fro motion of a simple pendulum is an example of periodic or an oscillatory motion. तो आपको अब बताया है कि किस तरह से जो पेंडुलम का टू एंड फ्रो का मतलब होता है कि अपनी जगह से आगे जाना, फिर वापस आना, फिर आगे जाना, फिर वापस आना। तो ये एक जो बहुत सिंपल एग्जांपल है पीरियोडिक और ऑसिलेटरी मोशन का कि पेंडुलम। फिर उसके बाद लिखा है कि the pendulum completes one oscillation when its bob moves from one extreme position A to the other extreme position B and comes back to A. और जो अभी अभी हमने फिगर में देखा था वही चीज़ लिखी हुई है कि ये जो पेंडुलम है ये ए से ए पे गया और फिर बी पोजीशन पे गया और वापस फिर अपनी न्यूट्रल पोजीशन पे आया, इसको हम oscillation कहते हैं। और इसके बीच में जितना भी टाइम टेकन हुआ उसको हम टाइम ऑफ oscillation कहते हैं। तो इसके बाद है कि units of time. Units of time का मतलब क्या है कि जो हम टाइम को मेजर करते हैं, किसमें मेजर करते हैं, the basic unit of time is a second. हम हमेशा सेकंड्स में काउंट करते हैं। ये इसके सबसे जो शॉर्ट जो यूनिट है, सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है टाइम की, वो है सेकेंड। और उसके बाद है कि इट्स सिंबल इज़ एस और आपको पता है कि जैसे हम वन एस लिखें या टू एस लिखें, इसका मतलब होता है वन सेकेंड या two second. The larger units of time are minutes and hours. तो जो लार्जर यूनिट्स ऑफ टाइम है वो क्या है? मिनट्स, जिसको हम एम आई एन से शो डिनोट करते हैं, और आवर्स को हम एच से डिनोट करते हैं। तो ये तो थे हमारे worksheet के टॉपिक। चलिए अब चलते हैं अपने क्वेश्चन answers की ओर। Now the first question is, what was Ravi observing in the wall clock? Answer is time. Second question is, what other things could be used by Ravi to know the same? वो उसके अलावा किन और चीज़ों से उस टाइम को वो देख सकता था? The answer is table clock, wrist watch, mobile phone etcetera. Now the third question. Third question का फर्स्ट पार्ट है, एक फिलिंग द ब्लैंक्स वाला सेंटेंस है, the motion of the earth around the sun is an example of revolution motion. हमें पता है कि जब सन जो, सन के चारों तरफ जो अर्थ एक पूरा चक्कर लगाती है उसको हम रिवॉल्यूशन कहते हैं। फिर second question is, what do you mean by the time period of oscillation? तो अभी मैंने आपको पहले बताया भी था कि the time taken by the pendulum to complete one oscillation is called time period. And the third question is, what are the benefits of doing work on time? Any two benefits. आप समय पर काम करते हैं, इसके दो बेनिफिट आपको बताने हैं। तो दो जो वो दो बेनिफिट थे वो क्या-क्या थे? वो हैं, by completing the work on time the work is organised and proper. यानी जब हम समय पर काम करते हैं तो जो हमारा वर्क होता है वो ऑर्गेनाइज्ड होता है और क्या होता है, बिल्कुल प्रॉपर होता है। और second thing is we remain tension free, और हम हमेशा टेंशन फ्री रहते हैं। तो ये तो थे worksheet के topic and that's all for this worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो आप इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे साथ इसी तरह worksheet को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर ज़रूर पढ़ते रहिए। Thank you very much.